Hello student, welcome back my YouTube channel. तो आज यहाँ पे हम लोग सीखने वाले हैं जो ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स का एक्सपेरिमेंट है, एक्सपेरिमेंट नंबर दो, Surfacetension. तो इस Surfacetension के अंदर हम लोग सीखेंगे कि ये एक्सपेरिमेंट किस तरह से परफॉर्म किया गया है, इसमें जितने भी ग्राफ है वो किस तरह से प्लॉट किए गए हैं, उसका ऑब्जर्वेशन टेबल किस तरह से है, वो सारी चीज़ों को इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं विथ आंसर। तो यहाँ पे आपको देखिए एम दिया गया है, ठीक है, कि एक्चुअली में ये है क्या। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एम आपको दिया गया है कि to determine the surface tension of the given liquid यानी water by the capillary rise method. तो यहाँ पे अगर आपने कभी देखा होगा तो कैपिलरी क्या होता है, एक ग्लास ट्यूब होता है, ठीक है, जो दोनों तरफ से क्या होता है एकदम अ, मतलब ओपन होता है, इस तरह का एक कैपिलरी ट्यूब होता है एकदम पतला सा फाइन, जिसके अंदर अगर आप क्या करोगे, अगर सपोज ये अगर ट्यूब को अगर आप वर्टिकली करते हो यानी अगर आप सीधा करते हो इस तरह से, ठीक है, तो इसके अंदर अगर आप पानी की एक बूंद अगर टच करते हो तो इसके अंदर ऑटोमेटिकली क्या होगा, कैपिलरी एक्शन होगा और जो पानी है वो क्या होगा, धीरे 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 क्या होगा, यहाँ पे ऊपर चढ़ने लगेगा। तो इसी को क्या हम लोग बोलते हैं, कैपिलरी एक्शन, ठीक है, ये आपको समझ गया। अभी हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपको डायग्राम भी दिया गया है कि किस तरह से, और जिस तरह से हमने बात किया कि कैपिलरी किस तरह से होता है, तो ये देखिए यहाँ पे आपको कैपिलरी दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अगर इस कैपिलरी की बात करें तो ये देखिए कैपिलरी को यहाँ पे पानी के अंदर डिप किया है और पानी के अंदर डिप करने के बाद इसके अंदर कैपिलरी राइज हुआ है। ये देखिए इसका जो लेवल है वो लेवल राइज हुआ है और इसको हमें क्या करना है, एक, अ, जो एडजस्टमेंट स्क्रू होता है, स्केल होता है, माइक्रोस्कोप होता है छोटा सा, उसकी मदद से क्या करना है, हमें देखना है और उस हिसाब से हमें क्या करना है, उसका जो मेज़रमेंट है वो हमें फाइंड करना है। यानी अगर हम, अ, उसके अंदर देखेंगे तो हमें इस तरह का एक डायग्राम दिखाई देगा, ठीक है, और इस डायग्राम के अंदर हमें क्या करना है, और उसका जो डायामीटर होता है, उसका रेडियस होता है, ये सारी जो चीज़ें हैं वो क्या करनी है, हमें फाइंड करनी है, ओके। और यहाँ पे आपको किस तरह से आपको फाइंड करना है वो भी यहाँ पे दिया गया है कि आप अगर वाटर को देख रहे हो तो क्या देखोगे, उसका जो मिनिस्कस होता है वो मिनिस्कस कहाँ का होना चाहिए, अपर होना चाहिए या लोअर होना चाहिए, ये आ-, यहाँ पे आपको बताया गया है। तो यहाँ पे आप अच्छे से देखोगे तो यहाँ पे आपको अपर मिनिस्कस दिखाया रहा है, ठीक है। यानी अगर आप पानी को देखते हो तो आपको पानी किस तरह से दिखाई देता है ऊपर बढ़ता हुआ, तो एक कर्व सा यहाँ से आपको ऐसा दिखाई देता है। तो इस कर्व के ऊपर तक यहाँ पे आपको देखना है, ठीक है, ये आपको समझ गया होगा।
उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसके रिलेटेड यहाँ पे कुछ थ्योरी पार्ट्स भी दिया गया है, यानी अगर आपको कोई डाउट आता है तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे आप हेल्प ले सकते हो। फॉर्मूला भी यहाँ पे दिया गया है, अगर कोई कैलकुलेशन पार्ट आता है तो इस कैलकुलेशन पार्ट में आप इसको, इसकी मदद से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। और साथ में यहाँ पे पूरा प्रोसीजर दिया गया है, ठीक है। और एक बात अगर आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप कोई भी Practical परफॉर्म करते हो, फिजिक्स नहीं, फिजिक्स के अलावा अगर बॉटनी का Practical है, बायो का, केमिस्ट्री का Practical है, ठीक है, तो इस तरह से अगर ये जितने भी Practical है तो आप Practical का जो प्रोसीजर होता है उसको आप अच्छे से पढ़ो, क्योंकि अगर आप प्रोसीजर में अगर कुछ भी मिस कर दोगे तो आपको Practical में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, आपका जो रीडिंग है वो प्रॉपर रीडिंग आपको नहीं आएगी। और ये ज़्यादातर किस में प्रॉब्लम होता है, एक तो फिजिक्स में, क्योंकि अगर फिजिक्स में आपने थोड़ा भी अगर गलती किया है तो आपका जो कैलकुलेशन होगा वो कैलकुलेशन आपको करेक्ट नहीं मिलेगा। और दूसरा सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है केमिस्ट्री, अगर केमिस्ट्री में अगर आप कोई गलती करते हो तो इससे आपका जो पूरा रीडिंग है, जो आपका पूरा रिएक्शन है, वो पूरा रिएक्शन क्या हो जाता है, रॉन्ग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ऑब्जर्वेशन दिया गया है, लीस्ट काउंट, ठीक है। और ये किसका ऑब्जर्वेशन है, ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप का, ठीक है। और इसके अंदर आपको दिख रहा होगा कि smaller division of the main scale कितना है, ठीक है। Total number of division on the vernier scale वो कितना है, ठीक है। वर्नियर स्केल भी आपने देखा होगा कि इस तरह का एक स्केल होता है जिसके अंदर क्या होता है कि ऐसा स्क्रू होता है, ठीक है। और यहाँ पे एक इस तरह सा स्केल होता है, ठीक है, ये दो ऐसे होते हैं और ये स्क्रू जैसा होता है। अगर आप अपने हाथ से इसको ऊपर नीचे करोगे तो ये जो स्केल है वो ऊपर नीचे जाएगा ये वाला, और उसके हिसाब से क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक मेज़रमेंट लिखा होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो स्केल बना होता है, उस स्केल के हिसाब से आप क्या कर सकते हो, किसी भी चीज़ का जो डायामीटर है वो आप निकाल सकते हो। और अगर एक बार आपको डायामीटर मिल गया तो आप आसानी से उसका जो रेडियस है वो आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो ट्रैवलिंग माइक्रोस्कोप का एलसी दिया गया है, वो पॉइंट जीरो जीरो वन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑब्जर्वेशन टेबल है, तो measurement of radius of bore, ठीक है, रेडियस ऑफ बोर का यहाँ पे पूरा आपको मेजरमेंट दिया गया है, उस हिसाब से यहाँ पे आपको करना है, ओके। तो यहाँ पे आप देखोगे तो पूरा यहाँ पे आपको मेजरमेंट, अ, किस तरह से आपको करना है वो सारा चीज़, radius along the diameter, radius along the perpendicular to the diameter, ठीक है, जिसके अंदर आपको one side of the bore and the other side of the bore दोनों के बारे में दिया गया है, डायामीटर ऑफ द बोर और फिर उसके बाद mean diameter of the bore, ठीक है। और इन सब के बाद आपको क्या यहाँ पे निकालने बोला है, रेडियस ऑफ द बोर, यानी मीन रेडियस आपको निकालने के लिए कहा है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको कैपिलरी राइज का भी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन टेबल दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे इस ऑब्जर्वेशन टेबल की बात करें तो यहाँ पे आपको जो reading when the microscope is focus on, तो यहाँ पे जो मिनिस्कस है उसका मिनिस्कस का जो हाइट है वो एच वन, दूसरा जो हाइट है T H H two, okay. तो एक आपको क्या करना है, एक जो मिनिस्कस का हाइट है एच वन लेना है और दूसरा है एच टू लेना है, ओके। तो इस तरह से यहाँ पे आपको ये दोनों चीज़ें करनी है, जिसके अंदर यहाँ पे जो कैपिलरी राइज होगा वो कितना होगा, उसका मीन कैपिलरी राइज कितना होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैलकुलेशन भी दिया गया है। ये देखिए आपको कैलकुलेशन के अंदर जो हमने ऊपर फॉर्मूले की बात की थी, ठीक है, ये पूरा फॉर्मूला यहाँ पे आपको दिया गया है और ये कैलकुलेशन यहाँ पे आपको दिया गया है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको टेबल के अंदर या ना जो ऑब्जर्वेशन टेबल है अगर उसके अंदर आपको दूसरी रीडिंग मिलती है तो यहाँ पे आपका जो वैल्यू है वो भी क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आपको रिजल्ट लिखा है, ठीक है, और यहाँ पे आपको क्या प्रिकॉशन लेना है इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी गई हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन आंसर पूछे गए हैं, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है define angle of contact, okay. तो ये एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट का यहाँ पे आपको आंसर दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट का ये जो पूरा आंसर है वो आपको दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ अगर हम लोग सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो सेकंड क्वेश्चन में आप देखोगे कि list the factor affecting the surface tension, यानी ऐसे कौन से जो फैक्टर है जो Surface Tension को अफेक्ट करते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है। तो जिसके अंदर टेम्परेचर हो सकता है, surface tension decreases due to increase in temperature, दूसरा है कॉन्सेंट्रेशन। तो ये दो चीज़ें यहाँ पे आपको बताई है, उस हिसाब से आपको यहाँ पे आंसर उसका लिखना है, ओके। उसके बाद अगर हम लोग थर्ड क्वेश्चन पे जाए तो थर्ड क्वेश्चन आप देखोगे कि why should the capillary be clean every time before use, या the capillary be clean every time before use. तो अगर आपने कभी कैपिलरी को देखा होगा तो कैपिलरी एकदम बहुत ही पतला एकदम एक ग्लास ट्यूब होता है और ये इतना पतला होता है कि अगर आप, अ, इसके अंदर से आप, अ, ये <coughs> ये एक बहुत ही पतला एकदम ग्लास ट्यूब होता है, ठीक है। तो ये हमेशा क्लीन क्यों होना चाहिए, क्योंकि अगर इतना पतला है, अगर उसके अंदर अगर कुछ भी फंस जाएगा तो उसके अंदर जो कैपिलरी एक्शन है वो क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। इसीलिए आप क्या करो, कैपिलरी हमेशा आप चेंज करो, या फिर कैपिलरी को अगर आप सेम कैपिलरी यूज़ कर रहे हो तो उसको अच्छे से क्लीन करके यूज़ करो, ठीक है। क्योंकि अगर एक बार उसके अंदर कुछ फंस गया तो उसके अंदर जो कैपिलरी एक्शन होता है वह स्टॉप हो जाएगा, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, where do you observe the capillary action in day to day life. तो ये कैपिलरी एक्शन आप डे टू डे लाइफ में कहाँ पे देखते हो, तो अगर आपने प्लांट के अंदर देखा होगा, जो प्लांट शेप होते हैं, ठीक है, और जिसके अंदर क्या होता है कि जो रूट्स होते हैं वो रूट्स क्या करते हैं, जो नीचे से जो ग्राउंड वाटर होता है उसको ऊपर तक पहुंचाने का जो काम करते हैं वो करते हैं रूट से, ठीक है। तो ये भी एक कैपिलरी एक्शन हो गया, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे pieces of spongy certain water due to capillary, okay. तो यहाँ पे अगर आप स्पॉन्ज देखते हो तो स्पॉन्ज एकदम सूखा होता है, लेकिन अगर आप उसको पानी के ऊपर रखते हो तो वो कैपिलरी एक्शन से क्या होता है, उसके अंदर जो पानी है वो एब्जॉर्ब हो जाता है, ओके। तो इसी तरह से यहाँ पे आपको टोटल पाँच एग्जाम्पल दिए गए हैं और ये पांचों एग्जाम्पल आप लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये जो एक्सपेरिमेंट है ये हमने यहाँ पे किया है। अगर इसके अंदर फिर भी अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप लोग बेझिझक हमें कमेंट करके जो भी आपके डाउट है वो आप पूछ सकते हो, ओके। और गाइस प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि बहुत से बच्चे क्या होता है फिजिक्स के Practical में कैलकुलेशन को लेके अटक जाते हैं, तो ऐसा किसी भी बच्चे के साथ नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। और आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ।